दाता भला करे। मैं जो आपको ये नई सीरीज़ दे रहा हूँ, आत्मा से परमात्मा तक, इसमें बहुत सी बातें ऐसी हैं जो आपने पहले सुनी हुई है, लेकिन जो नए सब्सक्राइबर हैं या नए साधक साथी मेरे साथ जुड़े हैं, जो कुछ बातें मैं पहले कह चुका हूँ, उन्होंने नहीं सुनी है। 200 ऑडियो मेरे करीब पहले हैं तो सभी को सुनना सभी के लिए जो है ना वो वो मुश्किल हो जाता है। तो इस सीरीज़ में मैंने उनका जो सार है वो बताया है। हाँ फिर भी कुछ ऑडियोज़ हैं इनका मैं आपको टाइटल बताता हूँ कि एक तो मेरी आध्यात्मिक यात्रा है, उसमें दो ऑडियोज़ हैं, उसको सुनिएगा। और दूसरा जो मेरा सबसे पहले सीरीज़ था, सिमरन ध्यान और नाद, उसमें तेईस ऑडियो थी। उनमें एक नंबर, सात नंबर और सोलह नंबर। ये आपको आध्यात्मिक यात्रा में आगे बढ़ने के लिए सुन लेनी चाहिए। और इसके साथ ही उसी सीरीज़ में एक पंजाबी में है, सिमरन ध्यान से उठना कैसे है। एक बैठने वाली है और एक उठने वाली है, ये ज़रूरी है, इनको सुनिएगा। और जो लोग नाद तक पहुँचे हुए हैं, उनके लिए एक सीरीज़ है नाद के बाद, उसमें भी अच्छे पाँच छः ऑडियोज़ हैं जो सुनने वाली हैं, उनमें भी आपको बहुत लाभ होगा। और जो ऑडियोज़ मैं दे रहा हूँ, उसमें मैं अपने अनुभव के आधार पर बातें करता हूँ। हाँ कुछ बातें जो समझाने के लिए जो अलग जो वेदों, शास्त्रों या प्राचीन ग्रंथों या संतों की है, उनका भी मैं कई बार जो है ना वो सहारा लेता हूँ। लेकिन आध्यात्मिक यात्रा के बारे में जो कुछ भी मैं लिखता हूँ, वो सब मेरा प्रैक्टिकल अनुभव है। धन्यवाद। पहले भाग में मैंने आप जी के साथ जप और स्मरण की चर्चा की। दूसरे भाग में सिमरन और ध्यान से हमारे आंतरिक शक्तियों के जागृत होने की बात कही। और अब मैं इससे आगे चर्चा करता हूँ कि जो हमारी प्राण शक्ति पैरों से ऊपर आई और जो हमारे मूलाधार से जो हमारे सिमरन द्वारा आंतरिक शक्ति का जागृत होना है, उस शक्ति का जो रास्ता है, वो है हमारी रीढ़ की हड्डी, और जिसको मेरुदंड कहते हैं। बहुत से संप्रदायों में ये कहा जाता है कि आपको मेरुदंड यानी रीढ़ की हड्डी को सीधा करके बैठना है, गर्दन को सीधा रखना है, हाथों को अपने घुटनों पे रखना है, ताकि आपकी जो प्राण शक्ति है उससे जो आंतरिक ऊर्जा पैदा हो उसको ऊपर आगे बढ़ने में कोई रुकावट ना आए। यहाँ मैं एक बात आप जी के साथ स्पष्ट करना चाहता हूँ कि जो लोग इस आसन में या इस मुद्रा में बैठते हैं, उन्होंने बात करने पर मैं उनसे यही पूछा करता हूँ कि जब आपको थोड़ी देर बाद मस्ती आती है तो आपका सर कहाँ होता है, उसकी पोजीशन क्या होती है, आपके हाथों की पोजीशन क्या होती है? तो वो कहते हैं जी हमारे हाथ ढीले होके आगे को लुटक जाते हैं और हमारा सर झुक जाता है और हमारी कमर है ना वो भी झुक जाती है। तो मैंने उनको यही सुझाव दिया है कि जो काम बाद में होना है उसको पहले ही करके बैठो। जैसा मैंने दूसरे भाग में कहा था कि बैठने के लिए सहज होके बैठो ताकि आपकी प्राण शक्ति को ऊपर उठने में कोई बाधा ना आए और आपके नाम की जो शक्ति है जिसने रीढ़ की हड्डी से ऊपर जाना है उसमें भी कोई बाधा ना आए। मैंने बाधा शब्द इस्तेमाल इसलिए किया है कि अक्सर प्राय क्या होता है, जब ये शक्ति उठना शुरू होती है जिसको सूक्ष्म नाड़ी का खुलना कहते हैं। जब सूक्ष्म नाड़ी खुलती है तो वो जो कमर का ऊपरी हिस्सा होता है, कंधों से थोड़ा नीचे का जो ठिकाना है, वहाँ आके अक्सर साधक को ऐसा महसूस होता है कोई कोई झटका लग रहा है। वो झटका इसीलिए लगता है कि हमारे शरीर के अंतर सूक्ष्मणा को ऊपर उठने के लिए जो रास्ता क्लियर नहीं मिलता है तो वो अपना रास्ता बनाने के लिए वहाँ से झटके के साथ अपनी जगह बना के ऊपर को उठती है। ऊपर उठती है तो रास्ता वो साफ करती है, सूक्ष्मणा नाड़ी रास्ता साफ करती है, क्योंकि उसके पीछे पीछे जो है, जो कहते हैं कि हमारे मूलाधार में वहाँ पे एक कुंडला आकार जो है, वो शक्ति का स्रोत है, वो जो शक्ति उठती है, जिसको कुंडलिनी शक्ति कहते हैं, वो शक्ति उठती है, उसके लिए जो है, वो पहले सूक्ष्मना जो है, और वो रास्ता बनाती है। जैसे आपने देखा हो कि बड़े लोग जब जाते हैं, सीएम, पीएम या राष्ट्रपति या और तो उनके आगे जो है एक पायलट गाड़ी चलती है, ताकि पीछे आने वाले जो बड़े लोग हैं, उनके रास्ते में कोई रुकावट ना आए। इसी तरह सूक्ष्मना ऊपर जाती है और उसके पीछे पीछे कुंडलिनी जो है, वो शक्ति ऊपर उठती है और ये दोनों सर के पीछे जो हड्डी बड़ी हुई है, उसके नीचे तक पहुँचती है और यहाँ आके इन दोनों के रास्ते जो हैं वो थोड़े अलग अलग हो जाते हैं। कुंडलिनी का रास्ता अलग हो जाता है और सूक्ष्मना का रास्ता अलग हो जाता है। सूक्ष्मना वहाँ से आगे आती है, जिसको हम लोग त्रिकुटी कहते हैं, क्योंकि नासिका के रास्ते भी शक्ति आती है और सूक्ष्मना भी शक्ति आती है। वो जहाँ मैंने आपसे कहा है कि तीसरा नेत्र है, वहाँ आके ये तीनों शक्तियाँ इकट्ठी हो जाती हैं। इनके वहाँ पे पहुँचने से ही जो थर्ड आई है, तीसरा नेत्र है, अब वो खुलता है, इसलिए इसको त्रिकुटी कहते हैं। इससे जैसा मैंने पहले आप जी को समझाया है कि दृश्य नज़र आते हैं, कुछ लोग इस वहम में पड़ जाते हैं कि अगर थर्ड आई खुल जाती है तो हम इससे कुछ भी देख सकते हैं और कभी भी देख सकते हैं। नहीं, ये इतना आसान नहीं है। इसके लिए बहुत लंबी साधना और लंबी यात्रा करनी होती है। अभी जो थर्ड आई खुली है तो वो जो परमात्मा ने दिखाना है, अब वो दिखाएगा। इसके बाद जो आप देखना है उसके लिए मैंने जैसे कहा ना, बहुत लंबी साधना है। वो जो संत हुए हैं या ऋषि हुए हैं, वो लोग इस सिद्धि को प्राप्त कर सकते थे कि वो अपनी इच्छा से इसको जब चाहें खोल के देख सकें। नहीं जो हम हम लोग जो साधारण साधक हैं, उनके लिए यही परमात्मा की बख्शिश या कृपा है कि जो परमात्मा चाहेगा वो दिखाएगा, जब चाहेगा वो दिखाएगा। यहाँ पर जो है सूक्ष्म आके मिल गई, उसका ठिकाना यहाँ बन गया। जो इसके रास्ते में जहाँ से सूक्ष्म आगे आती है, वहाँ पे जो है ना एक गुफानुमा रास्ता है, जिसको भंवर गुफा कहते हैं। उसको भंवर गुफा इसलिए कहते हैं कि वहाँ पे भंवरे की गूंज सुनाई देती है। और यहीं से जो है ना, वो सबसे पहले जो है नाद का शुरू होना होता है। भंवर गुफा में भंवरे की गुफा सुनाई देती है और उसके बाद भिन्न भिन्न जो है वो प्रकार, भिन्न भिन्न आवाज़ें जो है ना, वो सुनाई देने लगती है। क्योंकि हमारे शरीर में प्रमुखता जो है वो चार तत्व है। पांचवा आकाश तत्व है जिसमें ये चारों तत्व जो है ना, वो समाये होते हैं। जैसे माटी है, जल है, अग्नि है, वायु है, ये सभी जो तत्व हैं, ये उस पाँचवें आकाश तत्व में समाये होते हैं। इनको समझने के लिए ऐसे समझिए कि जब कोई जीव या प्राणी शरीर छोड़ता है तो सबसे पहले जो है ना, वो वायु जाती है। यानी श्वास बंद हो जाते हैं, श्वासों की आने जाने की प्रक्रिया थम जाती है, यानी वायु निकल के गई, दिखती नहीं है, कहाँ गई? आकाश में। उसके बाद जो है, वो अग्नि है, यानी हमारा शरीर जो है वो सदा गर्म रहता है। जब वायु निकलती है तो उसके बाद जो शरीर है उसमें से अग्नि निकल जाती है, तेज निकल जाता है तो वो शीतल होना शुरू हो जाता है। उसके बाद जो है, हमारा शरीर जो है, वो अकड़ना शुरू हो जाता है। वो जो उसमें जल तत्व है, वो भी वाष्प बन के जो है, वो आकाश तत्व में समा जाता है। इसी तरह जो बाकी शरीर बचता है, अकड़ा हुआ शरीर बचता है तो उसको या तो जला दिया जाता है और या उसको दफना दिया जाता है, यानी जो माटी है, वो माटी में मिल जाती है। चारों तत्व अपने अपने मूल में जो है, पाँचवें तत्व में जाके वो समा जाते हैं। शरीर कितना बड़ा होता है, लेकिन अग्निदाह के बाद अगले दिन जब उसको चुनते हैं तो वो एक मुट्ठी जो है, वो अस्थियों की बचती है। यानी उसको दोनों हाथों में भी लें तो भी जो है ना, हाथ बड़े रह जाते हैं और वो अस्थियाँ जो है ना उसमें समा जाती हैं। बाकी जो शरीर था, वो राख बन गया, यानी माटी माटी में समा गई। ये चारों तत्व जो है ना, ये अलग अलग हो जाते हैं। अब ये जो चारों तत्व हैं, इनकी अलग अलग ध्वनि है, इसका ज़िक्र मैं आपसे अगले भाग में करूँगा। धन्यवाद, दाता भला करे।